ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको mahashivratri ke bare me jankari दूंगा। mahashivratri के दिन क्या आपको उपाय करने हैं, कौन कौन सी राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। साल में दो बड़ी शिवरात्रि आती हैं, एक फाल्गुन मास की और एक शिवरात्रि आती है श्रावण मास की। इस शिवरात्रि पर बहुत बड़ा योग बना हुआ है। इस शिवरात्रि के दिन के कुछ ऐसे उपाय हैं जिनको करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा। साथ ही आठ राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि पूरे श्रावण मास का जितना महत्व होता है पूजा का, उतना अकेले mahashivratri का होता है। mahashivratri के रात में चार पैर की पूजा की जाती है। भोलेनाथ की प्रसन्नता के लिए हम पूजा करते हैं और भोलेनाथ हमारी प्रत्येक मनोकामना पूरी करते हैं। जीवन में आ रही सारी उलझनें दूर हो जाती हैं, धन मिलता है, पुत्र प्राप्ति होती है, सुख समृद्धि मिलती है, हर प्रकार के वैभव प्राप्त हो जाते हैं। भगवान शिव की सदा ही कृपा बनी रहती है। तो शिवरात्रि के दिन जो व्यक्ति भगवान महाकाल की पूजा करते हैं उनके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। इस दिन आपको कुछ चीजें शिवलिंग पर चढ़ानी है। शिवरात्रि के दिन गंगा जल का विशेष महत्व होता है। भगवान शिव को गंगा जल चढ़ाना चाहिए, क्योंकि आपने देखा होगा कि लोग कावड़ लेने जाते हैं और बड़े दूर दूर से लोग कावड़ लेने जाते हैं और भगवान शिव को गंगा जल ला करके अर्पण करते हैं। तो इस दिन गंगा जल का विशेष महत्व होता है। भगवान शिव को आप गंगा जल अर्पण करें। और साथ ही इस दिन महत्व होता है धतूरे का फल, बेलपत्र, आग के पुष्प, ये चीजें आपको चार पैर की पूजा में चढ़ानी है। सुबह तो आपको करनी है पूजा, शाम को भी आपको चार पैर की पूजा में ये चीजें चढ़ानी है। पुत्र प्राप्ति के लिए सफेद आग के पुष्प या नीले आग के पुष्प शिवलिंग पर अर्पण करें, गेहूं और चावल के साथ में। ध्यान दें, पुत्र प्राप्ति के लिए ये जो आप पुष्प देख रहे हैं ये नीले आग के होते हैं। इससे पहले जो थे वो सफेद आग के थे, ये नीले पुष्प नीले आग के होते हैं। इस दिन बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिख करके पुत्र की कामना बोलते हुए शिवलिंग पर अर्पण करें, मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन भगवान को भांग का प्रसाद बना करके गाय के दूध में भगवान को अर्पण करें, इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, कुंभ, मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाले हैं। इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके और कच्चा सूत सात बार पीपल वृक्ष से लपेटें, अपनी मनोकामना बोल करके जो भी आपके मन में कामना है वह प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। इस दिन लोग गंगा जी स्नान करने जाते हैं, तो आप घर पर ही थोड़ा सा गंगा जल डाल करके स्नान करें। बेलपत्र आप साबुत रखें, पहले ही रख लें, उस पर थोड़ी सी भस्मी लगाएं और आप शिवलिंग पर यह बेलपत्र अर्पण कर दें।
इस दिन जो राशियां मैंने बताई, ये राशियां बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, लेकिन प्रत्येक राशि वाले उपाय करें। इस दिन भगवान के सामने चौमुखी दीपक जलाने चाहिए। भगवान के सामने चौमुखी दीपक जला करके अपनी प्रार्थना बोलनी चाहिए। इस दिन रुद्राक्ष भगवान को अर्पण करनी चाहिए। पुष्प, इस दिन कमल पुष्प मिल जाता तो कमल पुष्प भगवान को जरूर अर्पण करें। बेलपत्र के साथ में आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। video को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन दबाएं। ओम नमः शिवाय।